करके श्रद्धा श्री सिद्ध चक्र की ठानी, फल पायो मैं नारानी। एक बार फिर से पढ़ो, ध्यान से पढ़ना। सुन साधु वचन हरसी में ना, नहीं होए झूठ मुनि के वेना। करके श्रद्धा श्री सिद्ध चक्र की ठानी, फल पायो मैं नारानी। मात्र एक बार, एक बार विधान करने से श्री पाल जी का कुष्ठ रोग दूर हो गया और उनके 700 मित्रगणों का भी कुष्ठ दूर हो गया था। और हम प्रत्येक दिन अभिषेक शांति धारा करते हैं, हम आज तक शांत भी नहीं हो पाए, जरा से भाव बिगड़ जाते हैं। आखिर क्यों? इनका स्पर्श करने के बाद तो अहंकार नष्ट हो जाना चाहिए, अशांति नष्ट हो जाना चाहिए। यहाँ पे, यहाँ की पावर समझते हो आप? अच्छा एक बात बताओ, किसी को कैंसर रोग हो जाता है ना, तो उसमें कीमो का इंजेक्शन दिया जाता है, दिया जाता है। अभी उसको इंजेक्शन नहीं दिया, जैसे कोई पेशेंट होता है उसको कीमो का इंजेक्शन दिया जाता है, कैंसर है, उसको आप डॉक्टर पे ले गए, ले गए या नहीं ले गए? अब जो उसकी तड़प हो रही है, बेचैनी हो रही है, परेशानी हो रही है, आपने डॉक्टर को बताया, डॉक्टर ने कहा इनका, इनको शाम को या कल कीमो का इंजेक्शन देना है, ऑपरेशन करना है, ये 50% स्वस्थ हो जाएंगे, ठीक है। उस पेशेंट को पता चल गया मेरा कल ऑपरेशन होगा और मैं 50% स्वस्थ हो जाऊंगा, मुझे इंजेक्शन दिया। अभी इंजेक्शन नहीं दिया, दिया क्या? दिया क्या? ऑपरेशन हुआ क्या? लेकिन वो शांत, अब उसे आकुल व्याकुल नहीं है। क्यों? क्योंकि डॉक्टर ने बोल दिया है कि अब तुम स्वस्थ हो जाओगे। इतना ही तो कहा है। बीमारी तो 10 मिनट पहले भी थी और अभी भी है।
लेकिन मानसिकता, मानसिकता। अब वो कीमो का इंजेक्शन दे दिया, वो किसी ने देखा बनते हुए? नहीं देखा। सिर्फ मानसिक विश्वास, विश्वास भी हो गया, परिवार को भी हो गया और पेशेंट को भी हो गया। कीमो का इंजेक्शन लग गया, अब वो स्वस्थ होने लगा। मानसिक प्रॉब्लम, मानसिक से उसके मन में विचार आ गया, ये कीमो का इंजेक्शन लग गया, अब मैं धीरे धीरे स्वस्थ हो जाऊंगा। जो वेदना उसको पहले हो रही थी वो अब खत्म हो गई। हुई या नहीं हुई? किससे? मन आश्वासन से, जो आश्वासन मिला उससे। ऐसे ही है। अब उस कीमो के इंजेक्शन में कितने लीटर दवाई थी? कितने लीटर दवाई थी? दो लीटर, चार लीटर, दस लीटर, कितनी दवाई होती है पता नहीं है, इसलिए तो पूछ रहे हैं। कितनी दवाई होती है कीमो के इंजेक्शन में? एक आध बाल्टी, दो एम एल, तीन एम एल, पाँच एम एल, इतनी एम एल में दवाई होती है। वो पाँच एम एल की दवाई पूरे बॉडी को स्वस्थ कर देती है, पूरे अंदर के जो कीटाणु होते हैं उन्हें साफ कर देती है, उनसे रक्षा कर देती है, जीव को बचा देती है। वो पाँच एम एल की दवाई हमारे रोगों को दूर कर देती है। और जो तीन लोक के नाथ का गंधोदक होता है, ये तो जन्म जरा मृत्यु जैसे रोगों को दूर कर देता है। यहाँ विश्वास नहीं हमारा। उसमें दवाई कितनी थी? पांच एम एल या दो एम एल। लेकिन यहाँ आचार्यों ने कहा कि ये जो गंधोदक है, एक गंधोदक तुम यहाँ पे भी लगाते हो, यहाँ पे भी लगाते हो, पूरे में नहाते हो, नहीं, ये केवल दो उंगली से लेना और दो उंगली से लेकर के मस्तक से लगाना। इंजेक्शन पूरे शरीर में बार बार लगाना पड़ता है या एक जगह लगाना पड़ता है? एक जगह, और पूरी बॉडी स्वस्थ हो जाती है। और तुम इसको कहाँ कहाँ लगाते हो? ये वो इंजेक्शन है, उसने तो कीमो का केवल कैंसर ठीक किया था, ये तो वह इंजेक्शन है जिसने जन्म जरा मृत्यु जैसे रोगों को ही नष्ट कर दिया था। पर हमें श्रद्धा आस्था है हमारी? कभी हमने इतने विश्वास से गंधोदक लगाया?
क्या जो इंजेक्शन दिया गया था उसने तत्काल सही किया? कितने महीने लग जाते हैं? कितने महीने लग जाते हैं? सालों साल लगते हैं। वो कोमा में पड़ा हुआ पेशेंट कितने साल बीत गए, इंजेक्शन पे इंजेक्शन लग रहे हैं। और हम चाहते हैं भगवान हमारा काम आज ही होना चाहिए, आज ही हम स्वस्थ होने चाहिए। आपने जो फसल बोई थी वो कितने दिन में उत्पन्न हुई थी? कितने दिन में उत्पन्न हुई थी? महीने, दो महीने, चार महीने। कई कई फसल ऐसी होती है, जैसे खजूर का पेड़ है, वो कितने सालों में तैयार होता है। आज बोया, कई सालों में तैयार होगा, कई सालों में वो खजूर मिलेंगे। ऐसा ही होता है ना? होता है या नहीं होता? जब आज का बोया बीज महीनों, छह महीने, साल बाद फल देगा और हम भगवान की भक्ति कर रहे हैं, आज ही फल चाहिए। अरे भगवान की भक्ति करो, फल तुम्हें अवश्य मिलेगा, अवश्य मिलेगा। तुम लगाओ तो सही उस गंधोदक को, क्या भावना से? ये गंधोदक में वो शक्ति है जो जन्म जरा जैसे मृत्यु रोगों को नष्ट कर सकती है, तो क्या मेरी छोटी मोटी बीमारियां ठीक नहीं हो सकती? और कैसे ठीक होती है? यहाँ पर आप अभिषेक कर रहे हैं, यहाँ पर आप ध्यान देना, ये बातें जो बीच में होती है ना, यहीं से तो ध्यान भटकता है। हम पूरे भावों के साथ, एकाग्रता के साथ हम अभिषेक शांति धारा नहीं करते हैं, इसलिए हमें फल नहीं मिलता। आपका समय तो नहीं ले रही ज़्यादा? आपका समय ज़्यादा ले रही हूँ तो मैं शुरू कर दूँ शांति धारा? अगर समझना चाहोगे तो ही समझाऊंगी। मैं पहले ही बोल दिया था, जिसको भूख लगती है मैं उसी को देती हूँ, नहीं लगती तो मैं नहीं देती। अब आपने यहाँ शांति धारा अभिषेक की, आपको कोई असर नहीं हुआ। और जो आपका बच्चा अमेरिका में बैठा था वो अस्वस्थ था, उसने कहा पापा मेरे नाम की शांति धारा कर देना, मम्मी मेरे नाम की शांति धारा करा लेना। यहाँ शांति धारा चल रही है, वो कई हजारों किलोमीटर की दूरी पर वो व्यक्ति बैठा है, वहाँ उसने भावना, भाई मेरे पिताजी ने आज शांति धारा की है, वो भावना भा रहा है, यहाँ का दृश्य देख रहा है, वो यहाँ की बरगना वह हजारों किलोमीटर दूरी पर पहुंच रही है, वो व्यक्ति स्वस्थ हो रहा है और हम धारा छोड़ रहे हैं, हमें कुछ भी नहीं हो रहा है।
होता है या नहीं होता? होता है या नहीं होता? क्यों? क्योंकि उसकी श्रद्धा यहाँ पर है और हमारी जो श्रद्धा है वो पड़ोसियों पर है। हमारी जो श्रद्धा है ना, हम अभिषेक तो कर रहे हैं, हम शांति धारा तो कर रहे हैं, लेकिन हमें अड़ोसी पड़ोसी दिख रहे हैं, तुमने ये नहीं किया, तुमने ये नहीं किया, तुम ऐसा कर रहे हो, तुम वैसा कर रहे हो, तुम ये मत करो, तुम वो मत करो, तुमको फल मिलेगा क्या? आए घर से जग के आए, अभिषेक किया, शांति धारा की, तुमने तो थाना पूर्ति की और चलते बने। घड़ी पे दिमाग चला गया कि लेट हो रहे हैं। अरे यहाँ पर लेट हो जाओगे तो कम से कम हॉस्पिटल में वेट नहीं करना पड़ेगा, नहीं तो वहाँ अपार्ट-, अपार्टमेंट लेना पड़ेगा। जब भगवान की अभिषेक और ये शांति धारा वो बीजाक्षर मंत्र होते हैं कि एक एक बीजाक्षर मंत्र अगर आपने भावों से पढ़ लिया, एक बीज का कितना फल मिलता है? कई गुना। तो जब एक एक बीज बीजाक्षर मंत्र हम हृदय से मन से पढ़ेंगे तो क्या हमारे मन में उत्पन्न नहीं होगी इसकी विशुद्धि, इसका फल नहीं मिलेगा? और हम तो कितने बड़े बड़े मंत्र का उच्चारण करते हैं, एक बीज अक्षर नहीं है, कितने सारे बीज अक्षर मंत्र हैं। तो कितने बीज उत्पन्न हो गए हमारे अंदर, कितने पुण्य की फसल उत्पन्न हो गई, पर हमने की क्या कभी? जब वो बीजाक्षर मंत्रों से शांति धारा होती है ना, तब गंधोदक लेना, और गंधोदक लेते समय त्वत्पाद पंकज रजोमृत दिग्ध देहा मर्त्या भवन्ति मकरत ध्वज तुल्य रूपा। नाकरा क्या है? तत्पद त्वत्पाद पंकज रजो मर्त्या भवन्ति मकरध्वज तुल्य रूपा।
और शुरू से चले। उद्भूत भीषण जलोदर भारे भुग्ना शोच्यां दशामुपगताश्च्युत जीविताशा। त्वत्पाद पंकज रजो मृत दिग्ध देहा मर्त्या भवन्ति मकर ध्वज तुल्य रूपा। त्वत्पाद पंकज, हे भगवान आपके चरणों की रज कैसे लगाएंगे? गंधोदक आपके मस्तक से चरणों में आ गया, और ये चरणों की गंधोदक चरण रज आपके मस्तक पर लगा रहा हूं। त्वत्पाद पंकज, वो दृश्य हम भूल जाते हैं ना, तो क्यों भूलते हैं हम? एक एक शब्द पर मेरा ध्यान जाता है। त्वद, त्वद माने आपके, पाद चरण, त्वद पाद पंकज कमल, त्वद पाद पंकज रजो मृत दिग्ध देहा, तुम्हारे चरणों की रज मैं मस्तक से लगाता हूं तो मेरा जो, मेरा उस समय शरीर कैसा था, मरण समय था, लेकिन वह भी कैसा रूप बन जाता है, कामदेव जैसा। त्वत्पाद पंकज रजोमृत दिग्ध देहा, ऐसी जिसने जीने की आशा ही छोड़ दी हो, ऐसा दर्द, उदर का दर्द, पेट का दर्द, जलोदर पीड़ा से जो पीड़ित है, जिसने जीने की आशा ही छोड़ दी हो, जो मरण के समय निकट है, ऐसा रोग भी आपके चरणों की रज को लगाने से कामदेव जैसा रूप बन जाता है। क्या हमने कभी लिया ये भाव? क्या हमने कभी लगाया? हम तो बस एक दूसरे को देख रहे हैं, एक दूसरे को देख रहे हैं, वो क्यों नहीं आया, उसने क्यों नहीं ऐसा किया, वो क्यों ऐसा कर रहा है। जब जब हम दूसरों को देखेंगे तब तब हम संसार परिभ्रमण करेंगे। जब जब हम स्वयं को देखेंगे तब तब हमारा संसार का क्षय होता चला जाए। ये भगवान का अभिषेक का नियम क्यों दिया? शांति धारा क्यों कर रहे हो? भगवान के जब धारा छोड़ते हो तो हे भगवान जो निर्मलता आपने प्राप्त की है वही निर्मलता मुझे प्राप्त हो जाए। जो गुण आपने प्राप्त किए हैं वैसे ही गुण मुझे प्राप्त हो जाए। हे भगवान, आपका स्पर्श करते करते एक दिन मेरा भी स्पर्श हो जाए। तुम भगवान की पूजन करने के लिए यहाँ पे आते हो, हैं? पूजन किस लिए करते हो? भगवान की पूजा करने के लिए आते हो आप? भगवान की पूजा अपनी पूजा कराने के लिए आते हो तुम? भगवान की पूजा क्यों कर रहे हो? अपनी पूजा कराने के लिए। हे भगवान, जब आपके जैसे गुण हमें एक दिन प्राप्त हो जाएंगे तो हमारी भी पूजा होगी। उनके तो वो तो पूजनीय है ही है। उनके जैसे गुण प्राप्त होंगे तभी तो तुम्हारी पूजा होगी। तो एक दिन हम भी पूजनीय बन जाएं, आपको पूजते पूजते अपने आप बन जाएंगे। जब आपके गुणों से स्नेह होगा। अब आप नियम नहीं ले सकते हो। अगर यहाँ पर कोई व्यक्ति अस्त व्यस्त या किसी को जानकारी नहीं है, यदि किसी ने गलती कर दी है तो तुम, मैं यहाँ की बात नहीं कर रही, डर लगता है मुझे, पीछे की बात बता रही हूँ। कई जगह हमने ऐसे देखा कि बच्चे, युवा लोग अभिषेक वगैरह शांति धारा करते हैं तो उन पर चढ़ जाते हैं लोग, तुमने ये गलती कर दी, ऐसा कर दिया, ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। ध्यान रखना, एक भी युवा नहीं मिलेगा, एक भी युवा नहीं मिलेगा अभिषेक शांति धारा करने वाला। एक तानाशाही से एक भी नहीं मिलेगा। उसे प्यार से, बेटा इसको ऐसे नहीं ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं, उसको प्यार से समझाइए। और जब तुम अभिषेक करते हो तो क्या बोलते हो? पापा चरण। आपने गाना गा लिया, गाना गा लिया, अब अब बोलो, अब अपने भावों को ले जाओ। पापा चरण, पाप का आचरण, पापाचरण तज नवन करता, चित्त में ऐसे धरो, साक्षात श्री अरिहंत का मानो नवन परसन करो।